क्या आपको लगता है कि फोटोग्रेफर आपसे ज्यादा पैसे चार्ज करता है? समय शायद आपको लगे कि ये कुछ घंटों का काम है लेकिन आप कुछ बातों को नजर अंदाज कर रहे हैं जैसे कि एक फोटोग्रेफर का लोकेशन तक की ट्रेवलिंग में लगने वाला समय, शूट से पहले नेगोशेशन का समय, वास्तविक शूट का समय, डेटा के ट्रांसफर से लेकर बैकिंग अप में लगने वाला समय, केवल प्रोसेसिंग के बात की प्रक्रिया पोस्ट प्र प्रोफेशनल फोटोग्रेफर्स को रेगुलर बदलते तक्नीक के साथ खुद को अप टू डेट रखना पड़ता है। वे हजारों रूपे कैमरों के विभिन्न प्रकारों के उपकरण, बहतरीन लेंसेज, ट्राइपॉड्स, लाइट स्टैंज, बैक ड्रॉप्स, सामान रखने वाले केसिस के लिए खर्च कर देते हैं। अतिरेक्थ खर्च प्रोफेशनल फोटोग्रेफर्स वेबसाइट, स्टूडियों का किराया, बिजली और फोन बिल का भी भुकतान करते हैं। इतना ही नहीं, वे सॉफ्ट्वेर्स के वेबसाइक लाइसेंस भी खरीटते हैं। कौशल एक अच्छे फोटोग्रेफर होने के अलावा, उन्हें CEO, Marketing Managers, Finance Managers, Sales Person, Production Worker, Purchaser, Negotiator, Driver, Networker, आदी की भूमी का भी निवानी होती है। अनुभव अनुभव एक ऐसी चीज है, जो सब परभारी पड़ती है, और प्रोफेशनल लोग काफी अनुभवी होते हैं। वे आपको उन तमाम चीजों के लिए सलाह दे सकते हैं, जिनके बारे में आप आसानी से नेड़ने नहीं ले पाते, सहायक और मदद। उनके पास एक छोटी सी टीम होती है, चाहे वे लोकेशन पर हो या स्टूडियो में, फोटोग्रेफर अपनी आज से उनका भी बुक्तान करते हैं। यूनिकनेस एंड क्वालिटी प्रोफेशनल लोगों का अपना एक अलग अंदाज होता है, ताकि हर शूट अलग दिखे, वे अपने क्लाइंट्स के पसंद का पूरा खयाल रखते हैं, और मनमाफिक नतीजे देते हैं। Returns, सच्चाई यही है कि आपने जिसके लिए कीमत दी है वो आपको मिलता है, आपको मिली फोटोस पूरी तरह से पैसा वसूल होती हैं, इसलिए अगली बार अगर आप सोचे कि फोटोग्रेफर्स ज्यादा पैसे चार्ज कर रहा है, तो इन बिंदुओं पर जरूर गौर क इजगा